दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, एक सितंबर से बिहार में कार बाइक खरीदना हो जाएगा महंगा, जानिए किन नियमों में हुआ है बदलाव। जी हां, अगर आप नई गाड़ी खरीदने की योजना बनाएं तो 30 अगस्त तक खरीद ले। 1 सितंबर से कार या बाइक खरीदने के लिए डाउन पेमेंट के रूप में अधिक रकम अदा करनी होगी। बीमा की पॉलिसी में बदलाव लागू हो जाएगा। नए वाहन की बिक्री पर वाहन चालक, यात्रियों और वाहन मालिक को कवर करने के अलावा वाहन का ऑन डैमेज पाँच साल की अवधि के लिए कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस अनिवार्य कर दिया गया है। यानी इंश्योरेंस वाहन चालक, सवार यात्रियों और वाहन मालिक का कवर एक साल की जगह पाँच साल के लिए जोड़ा जाएगा। बीमा विशेषज्ञ विकास कुमार की माने तो इससे नई कार खरीदे की कीमत बढ़ जाएगी। कार खरीदने के लिए अब आपको डाउन पेमेंट के रूप में अधिक कीमत चुकानी पड़ेगी। इसी तरह बाइक के लिए भी डाउन पेमेंट अधिक करना होगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में जिनके पास आवास नहीं है उनके लिए अच्छी खबर, ऐसे लोगों का सच होगा अपने घर का सपना। जी हाँ, राज्य में प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना का काम अब रफ्तार पकड़ेगा। नगर विकास एवं आवास विभाग ने 16 शहरी निकायों में बनने वाले सात हजार पाँच सौ नवासी आवासीय इकाई के लिए राज्य मद से राशि का आवंटन कर दिया है। इसके लिए केंद्र की पहली किस्त के रूप में उन्नीस दशमलव तिरपन करोड़ रुपये मिले हैं। वहीं राज्य सरकार की ओर से एक करोड़ पचासी लाख अनुदान स्वीकृत किया गया है। इस योजना पर लगभग 26 करोड़ 4 लाख के लगभग राशि खर्च होगी। बता दें कि योजना के तहत राज्य के शहरी आवास विहीन गरीबों को वर्ष 2022 तक आवास उपलब्ध करा। योजना में वैसे लाभुकों का चयन किया जाता है जिनके पास जमीन हो लेकिन मकान नहीं हो। विभाग की ओर से बरगनिया में 1250, बांका में 578, बनमनखी में 302, भभुआ में एक सौ अंठावन, दल सिंह सराय में चार सौ अड़सठ, एकमा बाजार में चार सौ अठासी, हाजीपुर में 216, इस्लामपुर में 102, केसरी में चार सौ अठासी, मीरगंज में आठ सौ सतासी, मोतिहारी में तीन सौ तिरालीस, नवीनगर में तीन सौ तिरालीस, फुलवार शरीफ में एक सौ छियालीस, रफीगंज में एक सौ इक्यावन और टेकारी में दो सौ तिरानवे आवास निर्माण की स्वीकृति दी गई है। अगली बड़ी खबर, 31 अगस्त और 1 सितंबर को विशेष टीकाकरण अभियान चलाएगी भाजपा। जी हां, आगामी 31 अगस्त और 1 सितंबर को पार्टी द्वारा विशेष टीकाकरण अभियान चलाए जाने की घोषणा करते हुए भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने सभी भाजपा कार्यकर्ताओं से इस अभियान को सफल बनाने का आह्वान किया है। उन्होंने कहा कि केंद्र व राज्य सरकार के अथक प्रयासों, स्वास्थ्य कर्मियों की मेहनत और जनता की जागरूकता से आज बिहार में कोरोना का दूसरा आवेग भी शांत हो चुका है, लेकिन इससे हमारी सतर्कता में कोई कमी नहीं आनी चाहिए।
इस लड़ाई में टीकाकरण ही सबसे अमोघ हथियार है। उन्होंने आगे कहा कि दुर्गा पूजा, दिवाली और छठ जैसे महापर्वों का आयोजन पहले की तरह बिना रोक टोक के तभी संभव है जब अधिकांश लोग टीका ले चुके हो। इसलिए बिहार भाजपा आगामी इकतीस और एक सितंबर को विशेष टीकाकरण अभियान चलाने वाली है। बड़ी खबर, राष्ट्रीय खेल दिवस पर भाविना पटेल ने रचा इतिहास, देश को दिलाया पहला रजत पदक, प्रधानमंत्री ने फोन करके दी बधाई। जी हाँ, टोक्यो पैरा ओलंपिक में भारत ने अपना खाता खोलते हुए पहला रजत पदक जीत लिया है। भारत की टेबल टेनिस खिलाड़ी भाविना पटेल ने टोक्यो ओलंपिक में पहली जीत दर्ज कर चांदी पर कब्जा किया है। यहाँ एक बात और गौर करने वाली है कि अपने पहले ही पैरालंपिक्स में इतिहास रचते हुए भाविना मेडल जीतने में कामयाब रही है। सिल्वर पदक जीतने के साथ ही सोशल मीडिया पर टोक्यो पैरालंपिक्स और भाविना पटेल का नाम ट्रेंड करने लगा। ओलंपिक की तरह यहाँ भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें फोन करके बधाई दी और शानदार प्रदर्शन के लिए उनकी तारीफ की। बिहार में बाढ़ का कहर, कोसी व सीमांचल में नदियों का बढ़ रहा है जलस्तर, दहशत में लोग। जी हां, तीन दिनों से हो रही बारिश से कोसी और सीमांचल में नदियों का जलस्तर फिर से बढ़ने लगा है। कोसी नदी का जलस्तर बढ़ने से सुपौल के कुछ प्रखंडों में नदी का पानी सड़क पर बहने लगा है। वहीं सहरसा जिले में भी कोसी के जलस्तर में वृद्धि हो रही है। कई गांव में पानी प्रवेश कर गया है। अररिया जिले में कई दिन से लगातार हो रही बारिश और नेपाल से पानी आने के बाद जिले में होकर बहने वाली कमोबेशी सभी नदियों के जलस्तर में वृद्धि हुई है। नूना, बकरा, रतवा, फरमान सहित बलुआ, लोहरदगा, बरजान आदि नदियों के जलस्तर में वृद्धि होने से तटवर्ती इलाकों के लोगों में दहशत है। दूसरी तरफ उत्तर बिहार की नदियों में उफान, अरेराज हाजीपुर एसएच पर चढ़ा गंडक का पानी, बगहा के नौरगिया में बांध टूटा। जी हां, पिछले तीन दिनों से हो रही बारिश और नेपाल से आने वाले नदियों में उत्तर बिहार में बाढ़ की स्थिति और गंभीर होती जा रही है। गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती और कमला बलान सहित तमाम छोटी नदियां भी तांडव मचाने लगी है। चंपारण से लेकर मिथिलांचल तक नए क्षेत्रों में बाढ़ का पानी फैलने लगा है। पूर्वी चंपारण में अरेराज हाजीपुर एस एच चौहत्तर पर संग्रामपुर के इजारा के पास करीब एक किलोमीटर में दो फीट गंडक का पानी बह रहा है। पानी और बढ़ा तो आवागमन ठप हो जाएगा। वहीं बगहा के दो प्रखंड की नौरंगिया दरदरी पंचायत के पचपेड़वा में भपसा नदी के टूटे बांध से गांव में पानी फैल रहा है। इसके अलावा सीतामढ़ी के छह सात प्रखंड के तीन दर्जन से अधिक पंचायतें बाढ़ से प्रभावित है। बड़ी खबर, नीतीश कुमार में पीएम बनने की सारी योग्यता, जेडीयू की राष्ट्रीय परिषद की बैठक में प्रस्ताव हुआ पास। जी हां, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भारत के प्रधानमंत्री बनने की तमाम योग्यता रखते हैं। हालांकि वह पीएम पद के दावेदार नहीं है। रविवार को जदयू के राष्ट्रीय परिषद ने यह प्रस्ताव रखा, जिसे सर्वसम्मति से पास किया गया। साढ़े तीन घंटे से अधिक चली इस बैठक में जातीय जनगणना, जनसंख्या नियंत्रण कानून समेत अन्य मसलों पर 31 जुलाई को जदयू के राष्ट्रीय कार्यक्रम में पारित पार्टी की राय से जुड़े प्रस्ताव पर मुहर लगी। जदयू प्रदेश मुख्यालय के कर्पूरी सभागार में पार्टी के नेता तथा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, केंद्रीय इस्पात मंत्री आरसीपी सिंह, संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा, सांसद वशिष्ठ नारायण सिंह समेत जदयू राष्ट्रीय परिषद के करीब ढाई सौ सदस्यों की उपस्थिति के बीच पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह ने एक महत्वपूर्ण प्रस्ताव रखा। कहा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और वहीं एनडीए में पीएम पद के प्रत्याशी भी है, लिहाजा नीतीश कुमार इस पद के दावेदार नहीं है। लेकिन हमारा मानना है कि पीएम पद के लिए जिन योग्यता और जिस आला दर्जे के समर्पण तथा दक्षताओं की जरूरत होती है, वे सभी नीतीश कुमार में है। बड़ी खबर, बिहार में महिला पुलिस कर्मियों का बनेगा डाटाबेस, सभी थानों में होगी तैनाती। जी हाँ, बिहार में महिला पुलिस पदाधिकारियों को पहले के मुकाबले ज्यादा संख्या में थाना प्रभारी की कमान सौंपने की तैयारी है। गृह विभाग ने पुलिस मुख्यालय से महिला पुलिस पदाधिकारियों व कर्मियों के संबंध में विस्तृत रिपोर्ट देने को कहा है। पुलिस मुख्यालय से थाना प्रभारी एवं जिलों में पदस्थापन की अर्हता प्राप्त कुल पुलिस पदाधिकारियों की जानकारी मांगी है। साथ ही थाना प्रभारी के पद के लिए पुरुष एवं महिला पुलिस कर्मियों का वर्गीकरण कर अलग अलग सूची भेजने को कहा गया है। गृह विभाग के निर्देश के आलोक में डाटाबेस तैयार करने का काम शुरू कर दिया गया है। बिहार में आठवीं तक के बच्चों को कब मिलेंगे किताब के पैसे, सरकार ने दिया जवाब। जी हाँ, बिहार के सरकारी प्रारंभिक स्कूल में दूसरी कक्षा से आठवीं कक्षा तक पढ़ने वाले एक करोड़ उनतीस लाख छह हजार छह सौ बिरासी छात्र छात्राओं को सोमवार के बाद किताब के पैसे मिल जाएंगे। चौथी तक के हर बच्चे को ढाई सौ रुपये, जबकि पाँचवीं से आठवीं तक के प्रति विद्यार्थी चार सौ रुपये किताबों की खरीद के लिए दिए जाएंगे। पैसे बच्चे या अभिभावक के खाते में डीबीटी के माध्यम से भेजे जाएंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब मिड डे मील में लगेगा इनाम का तड़का, स्कूलों के बीच होगी प्रतियोगिता। जी हाँ, शिक्षा विभाग ने मध्याह्न भोजन यानी कि मिड डे मील में साफ सफाई और उसकी गुणवत्ता को लेकर स्कूलों के बीच प्रतिस्पर्धा बढ़ाने जा रही है। इसके तहत साफ सफाई के साथ पौष्टिक मध्याह्न भोजन परोसने वाले स्कूलों को राज्य स्तर पर प्रथम, द्वितीय और तृतीय पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। मध्याह्न भोजन निदेशालय के निदेशक सतीश चंद्र झा ने प्रत्येक प्रारंभिक विद्यालय में बच्चों के लिए खाद्यान्न उठाव एवं वितरण की निगरानी मोबाइल ऐप से कराने का निर्देश दिया है। उन्होंने सभी जिलों में मध्याह्न भोजन योजना के क्रियान्वयन और किचन में साफ सफाई तथा बच्चों को परोसे जाने वाले भोजन की गुणवत्ता की जांच के लिए नियमित रूप में निरीक्षण करने का निर्देश दिया है। बताते चले कि साफ सफाई और दोपहर के भोजन की गुणवत्ता जैसे मानक पर बेहतर प्रदर्शन करने वाले विद्यालय पुरस्कृत होंगे। हर माह शत प्रतिशत खाद्यान्न उठाव के मोबाइल ऐप से निगरानी होगी। भोजन को बेहतर और स्वादिष्ट बनाने के लिए यह कदम उठाया गया है। इसमें रसोई और उनके सहयोगी प्रतियोगिता में हिस्सा लेंगे।
बड़ी खबर, पंचायत चुनाव में संभल कर करना होगा खर्च, एक लाख है अधिकतम सीमा। जी हाँ, पंचायत चुनाव में जिला परिषद सदस्य पद के तमाम प्रत्याशी अधिकतम एक लाख की राशि खर्च कर सकते हैं। वहीं मुखिया एवं सरपंच पद के प्रत्याशी चालीस हजार तक की राशि खर्च कर सकेंगे। आयोग ने पंचायत समिति सदस्य के पद पर चुनाव लड़ने वालों के लिए अधिकतम तीस हजार रुपये व ग्राम पंचायत सदस्य व ग्राम कचहरी के सदस्य पद के प्रत्याशी के लिए अधिकतम बीस हजार की राशि खर्च की सीमा निर्धारित किया है। यदि जांच में किसी उम्मीदवार के खर्च की राशि इससे अधिक होती है, ऐसे में उस उम्मीदवार पर चुनाव आयोग के फैसले का उल्लंघन करने के खिलाफ में कार्रवाई की जाएगी। बड़ी खबर, बिहार में अस्सी हजार सरकारी स्कूल के बच्चे पढ़ेंगे डिजिटल किताब, पहले से बारहवीं तक दी जाएगी ट्रेनिंग। जी हाँ, कोरोना काल में बिहार के सरकारी स्कूलों के बच्चों को भी डिजिटल माध्यम से जोड़ने की कवायद की जा रही है। सरकार की कोशिश है कि सीबीएसई स्कूल की तरह राज्य बोर्ड से पढ़ाई करने वाले बच्चे भी स्कूल बंद होने की स्थिति में ऑनलाइन शिक्षा से जुड़कर फायदा ले सके। इस कड़ी में राज्य के तकरीबन अस्सी हजार सरकारी विद्यालयों में पहले से बारहवीं कक्षा तक के तकरीबन ढाई करोड़ बच्चे ई लाइब्रेरी से पढ़ सकेंगे। ई लाइब्रेरी से पाठ्य पुस्तक डाउनलोड कर बच्चे कैसे पढ़ेंगे, इसकी उन्हें कक्षाओं में जानकारी दी जाएगी। ई लाइब्रेरी में पाठ्य पुस्तकें डिजिटल रूप में उपलब्ध कराई गई है। शिक्षा विभाग ने डिजिटल पाठ्य पुस्तकों को रुचिकर बनाने की जिम्मेदारी एस सी ई आर टी को दी है। बड़ी खबर, कोविड टीके की दूसरी डोज लेने में पटना आगे, अरवल, गया और नवादा का बुरा हाल। जी हाँ, कोरोना संक्रमण से बचाव को टीके की दूसरी डोज में पटना जिले ने बिहार में रिकॉर्ड बनाया है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा मिशन टू की रैंकिंग रिपोर्ट में पटना ने इक्यावन फीसदी उपलब्धि हासिल की है। सैंतीस फीसदी कवरेज के साथ गोपालगंज जिला दूसरे नंबर पर है। सरकार ने टीकाकरण में टॉप पाँच जिले और पाँच पिछड़े वाले जिलों की सूची जारी की है। बिहार में पटना टॉप पर है और अरवल जिला बॉटम पर रहा है। अरवल की उपलब्धि टीका की दूसरी डोज में मात्र आठ फीसदी दर्ज की गई है। बता दें कि टॉप पाँच जिले पटना, गोपालगंज, पूर्णिया, भागलपुर और सिवान जो दूसरी डोज लेने में सबसे आगे हैं। वहीं पांच जिले अरवल, गया, नवादा, सीतामढ़ी, खगड़िया जो जो सबसे कम दूसरी डोज लेने वाले जिले में शामिल है। बड़ी खबर, बिहार में ग्यारह नए कोरोना संक्रमित मिले, इकतीस जिलों में एक भी नहीं। जी हाँ, बिहार में पिछले 24 घंटे में ग्यारह नए कोरोना संक्रमितों की पहचान की गई है। राज्य के इकतीस जिलों में एक भी नए संक्रमित नहीं मिले हैं, मात्र सात जिलों में ही नए संक्रमित मिले हैं। पटना में सर्वाधिक तीन नए संक्रमित की पहचान हुई है, जबकि मधेपुरा और पूर्णिया में दो दो, भागलपुर, पूर्वी चंपारण, रोहतास व वैशाली में एक एक नए संक्रमित की पहचान हुई है। साथ ही आपको बता दें कि राज्य में वर्तमान में कोरोना संक्रमित एक सौ बारह मरीज इलाजरत है।
और अंत की बड़ी खबर, सितंबर में इतने दिन बैंक रहेंगे बंद, पहले ही निपटा ले जरूरी काम। जी हाँ, बैंक कर्मचारियों के लिए सितंबर महीना छुट्टियों से भरा होगा। बैंक कर्मचारी सितंबर महीने में 12 छुट्टियों तक का आनंद ले सकेंगे। आरबीआई द्वारा जारी लिस्ट के मुताबिक सितंबर में कुल सात बैंक हॉलीडे पड़ रहे हैं। वैसे इन छुट्टियों का असर पूरे भारत पर एक समान नहीं पड़ता है। इनमें से कुछ राज्यों के लिए भी विशेष छुट्टियां होती है। इसके अलावा सितंबर में बैंकों को कुल छह साप्ताहिक बंदी मिलेगी। इसके बावजूद कुल छुट्टियों की संख्या 12 इसलिए है क्योंकि एक साप्ताहिक अवकाश बैंक हॉलीडे के दिन पड़ रहा है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आपने अभी तक कोरोना का टीका लिया है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।